हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले News है इंडियन गवर्नमेंट की, तो वो Petrol प्राइसेस का कट करने वाली है। भाई इलेक्शन नहीं आ रहे पर फिर भी Petrol के प्राइसेस घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसका रीजन क्या है, यूएस के जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस है वो एक परसेंट घटते हुए दिखाई दिए वेंसडे को, जिसके चक्कर में सत्तर रुपए से नीचे आ गया पर बैरल का रेट। तो तभी कहा जा रहा है ऑयल प्राइसेस घट सकते हैं। लास्ट चौदह मार्च को घटाए गए थे दो रुपए पर लीटर इलेक्शन से पहले, बट अभी इलेक्शन नहीं है फिर भी घटाए जा रहे हैं, ये अच्छी चीज़ है। बाकी ED की बात करके चले तो भाई वो मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर किराना शॉप्स को इन्वेस्टिगेट कर रही है। बेसिकली बहुत सारी जो बेटिंग एप्स होती है, जैसे फेयर प्ले हो गया, मैजिक विन हो गया, महादेव ऑनलाइन बुक हो गया, ये सब के सब इलीगली कैसे ऑपरेट कर रहे हैं, ये किराना स्टोर वालों से सेटिंग कर लेते हैं और वहां से पेमेंट आती है। मैं आपको समझाता हूँ पूरा ये नेक्सस चलता कैसे है। तो जितने भी फ्रॉड बिजनेसेस होते हैं, अगर उनको स्केल करना है डिजिटली तो उनको गेटवे चाहिए, या ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए कोई ना कोई तो सिस्टम चाहिए। अगर आप अपनी कंपनी का अकाउंट खुलवाते हो, वहाँ पर पैसा लेते हो तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ सकती है। तो वहाँ पर क्या होता है, अगर आपको पेमेंट डालनी होती है, कोई पेटीएम नंबर और किसी बंदे का नाम आ जाता है, जैसे राजू आ गया और नंबर आ गया, आप उसके अंदर पेमेंट डाल दो और उसके बाद में आपके पास में वेरिफिकेशन आ जाती है। तो बेसिकली वो जो राजू है वो एक किराना दुकान वाला है, ED इसी के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रही है और एक ये बड़ा गेम निकल के आ सकता है। पहले मैंने सुना था गांव के अंदर जाते हैं, जिन लोगों को समझ नहीं होती उनके नाम पे अकाउंट्स खुलवा लेते हैं, उनके नाम पे ही यूपीआई, पेटीएम, वेटीएम सब कुछ ले लेते हैं और उन्हीं के अकाउंट के अंदर ट्रांजिट कराते हैं। बट ये तो थोड़ी और ही नेक्स्ट लेवल गेम दिखाई दे रही है। अगली खबर Ayushmann Khurrana की है, तो द मैन कंपनी के अंदर 400% रिटर्न से एग्जिट कर रहे हैं। 2018 के अंदर उन्होंने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया था। अब होल्डिंग कितनी है ये नहीं पता है, बस इतना पता है इतना रिटर्न मिल रहा है। अभी इमामी ने द मैन कंपनी को 400 करोड़ की वैल्यूएशन के ऊपर खरीदा है। इमामी के पास पहले ही 50% से ज़्यादा जो द मैन कंपनी की पेरेंट कंपनी थे उसकी होल्डिंग थी, अब वो बची हुई होल्डिंग भी खरीद रहा है। इसके अंदर Ayushmann Khurrana को रिटर्न मिलने वाला है, तो ये अच्छी चीज़ है अगर देखा जाए तो। मैं कहीं पे पढ़ रहा था प्रोडक्ट डेवलपमेंट के अंदर भी Ayushmann Khurrana ने हेल्प करी थी, तो हो सकता है कोई बहुत छोटा स्टेक ना हो, बड़ा ही स्टेक हो इसके अंदर। बाकी Canva की बात करके चले तो भाई वो बैकलैश फेस कर रहा है अपने प्राइस हाइक के ऊपर, और ये इंटरनेशनली हो रहा है, सबके सब क्रिटिसाइज कर रहे हैं, अचानक इतना ज़्यादा प्राइस बढ़ा दिया है आपने। बहुत सारे लोग कह रहे हैं हम एडोब पे स्विच कर लेंगे। जब Canva प्राइस राइज की बात आई थी तो मैंने भी यही बात बोली थी कि भाई अब एडोब एक बेटर ऑप्शन दिखाई दे रहा है, क्योंकि एडोब आपको पूरा क्रिएटिव क्लाउड देता है, Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effect सब, और वो भी एआई फीचर्स देता है। तो Canva का प्रपोजल थोड़ा खराब सा लग रहा था और यही ग्लोबली भी हो रहा है। एक दो ने कमेंट करी थी भाई इतनी बड़ी कंपनी है, आईपीओ निकाल रही है, तू बताएगा इनको। भाई देख लो पूरी दुनिया बैकलैश कर रही है, मैं तो मार्केटर हूँ ना, मैं तो कंज्यूमर सेंटीमेंट्स के अराउंड बात कर रहा था। सिंपल सी बात, आईपीओ आ रहा है, आईपीओ के लिए इनको नंबर्स बढ़ाने थे ताकि हम प्रोजेक्टेड रेवेन्यू बड़ा दिखा दे, इसलिए ऐसा किया जा रहा है।
तो मैं बिजनेस ओनर भी हूँ, इसलिए बता रहा हूँ ये सारी की सारी चीज़ें। बाकी आप कंसिस्टेंटली देख रहे होगे भाई, अब रेगुलर वीडियोस आ रही है sahil khanna वाले चैनल के ऊपर। मेरा प्लान यही था कि ब्रेकफास्ट में आप ये वाली वीडियो देखो और डिनर में वो वाली वीडियो देखो। तो उम्मीद कर रहा हूँ लोग देख रहे होगे, धीरे धीरे पैटर्न डेवलपमेंट होना शुरू हो जाएगा। स्टार्टिंग में व्यूज़ नहीं आ रहे थे, बट लास्ट वीडियोज़ मैंने देखी है, अब यूट्यूब रिकमेंड करना शुरू कर रहा है। और बाकी जो आज वीडियो आने वाली है वो एक बॉम्ब वीडियो है, मतलब थोड़ा हाई टाइम वीडियो है, थोड़ा पॉलिटिकल geopolitical वीडियो बनाई है। और आप कह सकते हो एक रैंट है, मतलब एक फ्रस्ट्रेशन निकाली है मैंने किसी चीज़ के अराउंड। देखना भाई, दिल्ली स्लम बन रहा है, इसके अराउंड वीडियो बनाई है। अगर हम OnlyFans के ओनर की बात करके चले तो उन्होंने डिविडेंड डिविडेंड से एक बिलियन डॉलर कमा लिया है। लास्ट फिस्कल ईयर उन्होंने 472 मिलियन डॉलर लिया है एज अ डिविडेंड। पिछले तीन साल में एक बिलियन डॉलर से ऊपर का डिविडेंड ले चुके हैं। अब OnlyFans दबा के प्रॉफिट कर रहा है, ऐसा भी नहीं है कि कंपनी लॉस के अंदर है। और मुझे लगता है कि भाई लो ना, कोई दिक्कत नहीं है अगर आपकी कंपनी बहुत नेक्स्ट लेवल प्रॉफिट कर रही है। 485.5 मिलियन डॉलर का इन्होंने प्रॉफिट दिखाया था, ये 20% इंक्रीज है। इंडिया के अंदर तो नहीं, पर ग्लोबली बहुत सारे लोग इससे अपना रोजगार चला रहे हैं। अब जिनको नहीं पता इस बारे में, मत पता करना कि OnlyFans क्या करता है, क्योंकि अच्छी चीज़ नहीं है ये। अगर हम Big Basket की बात करके चले तो 1415 करोड़ का उन्होंने लॉस किया है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर। चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं रेवेन्यू बढ़ा है बट एक्सपेंसेस भी बढ़े हैं, बट उनके लॉसेस घटते हुए दिखाई दिए हैं। बट देखा जाए तो बहुत सारी स्टार्टअप्स है यार, पैसा नहीं कमा पा रही है। Revenue revenue revenue, user engagement, और उसी के नाम पे हजार करोड़ों का नुकसान कर रही है। रिलायंस भी भाई लॉस करता है, बट वो बाद में ना दिखा देता है कि प्रॉफिट कैसे अर्न किया जाता है। और बहुत सारी ऐसी स्टार्टअप है जो लॉस लॉस का बहुत लंबे टाइम से गेम खेल रही है। Tata Digital की बात करके चले तो उन्होंने 1200 करोड़ से ज़्यादा का लॉस रिपोर्ट किया है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर। अब मेरी बात को ध्यान से समझने की कोशिश करना, इनके लॉसेस 12% घटे हैं, मतलब इससे ज़्यादा पहले लॉसेस कर रहे थे वो। और इनका टर्नओवर पता है कितना है? 421 करोड़, और ये डबल हुआ है। तो समझो 421 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, जो कि अभी डबल हुआ है, आप 1201 करोड़ का लॉस कर रहे हो, जो अगेन घटता हुआ दिखाई दिया है। टाटा न्यू की बात करके चले तो उन्होंने अभी रिसेंटली क्रेडिट कार्ड निकाला था अगस्त 2022 के अंदर, और उनका कहना है कि हम सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग क्रेडिट कार्ड है। मुझे पर्सनली लगता है अगर सबसे बढ़िया कार्ड्स की बात करके चले जो मार्केट के अंदर है, जो किसी कंपनी के साथ में लिंक्ड है, वो अमेजॉन है। भाई अमेजॉन प्राइम यूजर्स को 5% कैशबैक देता है, ये बहुत बड़ा नंबर है। अगर हम Air India की बात करके चले तो 4444 करोड़ का लॉस किया है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर। अभी रिसेंटली कंपनी बिकी है और लॉसेस घटते हुए दिखाई दिए। मैं ये नहीं कह रहा कंपनी इंप्रूव नहीं हो रही है, पहले 11,388 करोड़ का था, अब 4,500 से नीचे आ गया है, तो इंप्रूवमेंट दिखाई दे रही है। रेवेन्यू भी 24% इंप्रूव होता हुआ दिखाई दिया है। अभी रिसेंटली टाटा ने सारी कंपनीज को इकट्ठा मर्ज करने का भी प्लान किया ताकि खर्चों को कम किया जा सके, जैसे विस्तारा हो गया, Air India एक्सप्रेस हो गया या फिर Air India का प्रॉपर वाला सिस्टम हो गया। अगर Air India एक्सप्रेस की बात करके चले तो उन्होंने 163 करोड़ का लॉस किया है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर, जो कि फाइनेंशियल ईयर 23 में 117 करोड़ का प्रॉफिट कर रहा था। और इसी के बीच में जो टाटा सन्स के चेयरमैन है ना, एन चंद्रशेखरन, उन्होंने अपनी सैलरी 20% बढ़ाई है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर और 135 करोड़ की सैलरी ली है। वेरी गुड। आप चार्ट के अंदर देख सकते हैं सबको कितनी कितनी सैलरी मिली है और कितना कितना परसेंट राइज आया है। अगर हम बायजूस की बात करके चले तो जो उनके ऑडिटर है बीडीओ, उन्होंने रिजाइन कर दिया है। अब बायजूस का कहना है कि ब्लैकमेल टैक्टिक्स है, ये ब्लैकमेल करने का तरीका है। पर इससे पहले डेलॉइट ने भी तो रिजाइन किया था ना, वो भी ब्लैकमेल कर रहे थे क्या? सबके सब कह रहे हैं इरेगुलरिटीज है, मतलब कॉन्स्टेंटली एक पैटर्न दिखाई दे रहा है, मान के चलो ये सच ही होगा। अब बीडीओ ने बोला है कि नया ऑडिटर हायर करने से पहले हमारा इनवॉइस क्लियर कर देना, क्योंकि भाई बायजूस पैसे नहीं देता है। जो उनके यूएस लेंडर है उन्होंने 11,432 करोड़ रुपीस के क्लेम किए है। बेसिकली उन्होंने 13,000 करोड़ से ज़्यादा का पैसा ले रखा है 1887 क्रेडिटर से, और वो जो क्लेम है अभी रिव्यू के अंदर है। तो बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज करते थे गलत तरीके से प्रोडक्ट को बेचा गया, ऐसा किया गया। मेरे हिसाब से सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, टॉक्सिक कल्चर वल्चर छोड़ दो भाई, बहुत सारी कंपनीज में टॉक्सिक होता है, बट ऐसी फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज है ना, और आप लोगों का पैसा खा के भाग रहे हो, इससे बुरी कोई चीज़ नहीं है। मैंने ऐसे बहुत सारे बिजनेसमैन देखे हैं जो गल्ले पे बैठते हैं, करोड़ों रुपए कमाते हैं, बट वो कभी नहीं चाहते कि उनके घर पे घंटी बजा के कोई उधार मांगता हुआ दिखाई दे जाए। हो सकता है उनका कंपनी का कल्चर टॉक्सिक हो, हो सकता है उनके मुंह में दिन भर पान पड़ा रहता हो, बट वो लोग उधार को लेके बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल होते हैं। और मैं भी ऐसी ही बिजनेस फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो मैंने भी यही देखा यार, किसी का पैसा नहीं खाना है, बाकी कुछ भी कर लो। और अभी तो कहानी खत्म नहीं हुई है, टैक्स डिमांड नोटिस आया है 848 करोड़ का बायजूस को, और ये हम इंडियन टैक्स अथॉरिटीज की बात करके चल रहे हैं। उनका कहना है जो इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग करी थी उसके अंदर सैचुरेटेड ड्यूज पड़े हैं बायजूस के, वो मांगे जा रहे हैं। अगर हम आकाश की बात करके चले तो उन्होंने 1404 करोड़ रुपीस का क्लेम मांगा है बायजूस से, तो ओवरऑल 15,000 करोड़ रुपया देना है बायजूस को मार्केट का। कंपनी की वैल्यूएशन नहीं है अभी इतनी जितना पैसा मार्केट का देना है। अगर हम Swiggy की बात करके चले तो जोमैटो के बाद में उन्होंने भी लार्ज ऑर्डर फ्लीट शुरू कर दिया है। तो आप फोटो में देख सकते हैं कि आपने इसको देखा है या फिर नहीं देखा। मैंने जोमैटो वालों को देखे हैं, शायद मैंने Swiggy वाले का भी देखा है। अब Swiggy वालों का आईपीओ आ रहा है तो वो पूरी जान लगा रहे हैं, भाई ये भी कर लो ये भी कर लो, अपना नाम अच्छा रखो। अगर हम कोलगेट इंडिया की बात करके चले तो वो आयुर्वेदिक सेगमेंट को बंद कर रहे हैं। उनका कहना है कि भाई हम वापसी आ रहे हैं अपने मेन बिजनेस के ऊपर, हमने इधर उधर बहुत सारा हाथ मारा है बट हमारी कोर स्ट्रेंथ के ऊपर हमने उतना फोकस नहीं किया। उन्होंने बोला है 12% इंडिया की जो ओरल कैटेगरी है वो प्रीमियम है, 28% जो कंज्यूमर है वो प्रीमियम प्रोडक्ट लेना पसंद करते हैं। अब कोलगेट वाले कह रहे हैं अर्बन सिटीज़ के अंदर एक कैंपेन चलाए गए कि 2 टाइम ब्रश करो सुबह और शाम। उनका कहना है 80% जो अर्बन इंडियंस है वो रात को ब्रश नहीं करते हैं। मैं भी उनमें से एक हूँ। बाकी अगर चाइना के फॉरेक्स रिजर्व की बात करके चले तो हाईएस्ट लेवल पे पहुंच गया है 2015 अगस्त से। यही सेम कहानी Indian forex रिजर्व की भी दिखाई दे रही है, वो भी ऑल टाइम हाई जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये एक पैटर्न है, मान के चलो आगे डाउन टर्न आ सकता है, तभी इतना फॉरेक्स इकट्ठा किया जा रहा है। अगर हम यूके की बात करके चले तो उन्होंने बोला है Google अपनी पावर का अब्यूज करता है website ads के अंदर। देखो सिंपल सी बात, सबसे बड़ा प्लेयर है, अब खाली वही कर रहा है तो अब्यूज करे कुछ भी करे, पर कोई ऑप्शन नहीं है। बीच में खबरें निकल के आई थी Google का एड वाला जो बिजनेस है वो किसी और को बेचा जाए, एंटी ट्रस्ट के चक्कर में ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बट अभी तक उसकी कुछ सुनवाई नहीं हुई है। अगर हम Meta की बात करके चले तो वो थर्ड पार्टी ऐप्स को WhatsApp यूजर्स को कॉल करने के लिए अलाउ कर सकता है, तो वो थर्ड पार्टी मैसेजिंग सर्विसेज के ऊपर काम कर रहा है जहां पर इंटरपोर्टेबिलिटी हो पाएगी, और ये बढ़िया चीज़ है मेरे हिसाब से। इसका मतलब ये है कि एक चीज़ दूसरे से जुड़ जाएगी, दूसरी तीसरे से जुड़ जाएगी। मुझे नहीं पता कि कैसे ये चीज़ काम करने वाली है। अगर ये ओपन सोर्स होती और इसका पैसा नहीं लगता तो मज़ा आ जाएगा, ये मान के चलो। नॉर्मल वेबसाइट के चैट बॉट्स के साथ में जो इंटरेक्शन होगी वो WhatsApp पे आ सकती है। अभी के टाइम पे आप WhatsApp की इंटीग्रेशंस को ऑटोमेट कर सकते हो, बट उसका पैसा लगता है और वो कॉन्स्टेंटली बढ़ता चला जाएगा। बट अगर ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी के साथ में कुछ हो जाता है और हर एक कॉल का पैसा नहीं लगता है तो भाई बहुत मज़ा आएगा। और इस पूरी चीज़ के पीछे है यूरोपियन यूनियन। उन्होंने सभी डिजिटल बिजनेस की लेनी देनी कर रखी है। वो कहता है भाई सब कुछ ओपन करो, प्राइवेसी इज द किंग, ऐसा करो वैसा करो, जो भी कर रहे हो सब कुछ बता के करो, जिसके चक्कर में डिजिटल मार्केटर्स के लिए एक बुरी चीज़ हो जाती है, कंपनी ओनर्स के लिए एक बुरी चीज़ हो जाती है, बट यूज़र्स के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। जैसे आईफोन आराम से चला रहा था अपना चार्जर अलग तरीके से करके, और यूरोपियन यूनियन के चक्कर में उनको टाइप सी लाना पड़ा। एप्पल आराम से चला रहा था अपना खुद का iOS store, but European Union के चक्कर में उनको साइड लोडिंग अलाउ करनी पड़ी। अब यूजर पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ सही है और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ खराब है। बाकी इसी के साथ आज की Business News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। ऐसे ही सपोर्ट बनाते रहो। कोशिश मैं कर रहा हूँ कि अब मैं कंटेंट बनाने में कंसिस्टेंट हो जाऊँ। News तो हम पहले भी कंसिस्टेंटली डालते थे, बट अब sahil khanna वाले चैनल को भी ग्रो करना है। कल किसी ने कमेंट कर दी और मेरे को चुभ गई, उसने बोला भाई तेरे को अब कोई नहीं देखता है। तो lapaas voice पे तो लोग देखते हैं भाई, वहाँ पर नहीं देखते क्योंकि वहाँ पर कंटेंट नहीं डाला, यूट्यूब के एल्गोरिदम प्रमोट नहीं कर रही थी। बट मुझे लगता है जैसे हम डाले जा रहे हैं अच्छा कंटेंट तो अभी फंस जाएगी एल्गोरिदम के अंदर। बाकी मुझे पर्सनली बहुत मज़ा आ रहा है कंटेंट कॉन्स्टेंटली डालने में, मेरे लिए भी किक रह रही है, मुझे भी मेहनत करनी पड़ रही है, मुझे भी बहुत कुछ करना पड़ रहा है। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।